हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपकी यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आप लोगों के लिए एक कविता लेकर आई हूँ जिसमें मैंने पिता के लिए कुछ कहने की कोशिश की है। वह अपने पसीने बेचकर तुम्हें हर खुशी से नवाजेंगे, खुद की ज़िंदगी बेरंग करके तुम्हारे जीवन में हर रंग घोलेंगे। वो पिता ही हैं जो कुछ नहीं बोलेंगे, वो पिता ही हैं जो कुछ नहीं बोलेंगे। जब भी कुछ लेने की जिद करोगे, जब भी कुछ लेने की जिद करोगे, क्या चाहिए बेटा बस एक बार पूछेंगे, क्या चाहिए बेटा बस एक बार पूछेंगे। तुम्हारी एक मुस्कान के लिए वो, तुम्हारी एक मुस्कान के लिए वो अपनी हर मेहनत की कीमत को तोलेंगे। वो पिता हैं जो कुछ नहीं बोलेंगे, वो पिता हैं जो कुछ नहीं बोलेंगे। तुम्हें रेनकोट पहना के वो खुद बारिश में भीगेंगे, तुम्हें रेनकोट पहना के वो खुद बारिश में भीगेंगे। तुम्हें पलंग पे सुला के वो खुद ज़मीन पर सो लेंगे, तुम्हें पलंग पे सुला के वो खुद ठंडी ज़मीन पे सो लेंगे। वो पिता हैं जो कभी कुछ नहीं बोलेंगे, वो पिता हैं जो कभी कुछ नहीं बोलेंगे। खुद को ऐसा दिखाते हैं, खुद को ऐसा दिखाते हैं जैसे उन्हें किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं, जैसे उन्हें कभी किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं, पर तुम्हारी तकदीर संवारने के लिए, पर तुम्हारी तकदीर संवारने के लिए वो अपने हाथों की लकीरों को धो लेंगे। वो पिता हैं जो कभी कुछ नहीं बोलेंगे, वो पिता हैं जो कभी कुछ नहीं बोलेंगे। समझौता क्या होता है, समझौता करना क्या होता है उनसे पूछो। हर हजार टेंशन में भी मुस्कुराना उनसे पूछो, हजार टेंशन में भी मुस्कुराना उनसे पूछो। बस घर में किसी को चिंता ना हो, बस घर में किसी को चिंता ना हो, इसलिए अपने मन के राज को कभी नहीं खोलेंगे, इसलिए अपने मन के राज को कभी नहीं खोलेंगे। वो पिता है जो कभी कुछ नहीं बोलेंगे, वो पिता हैं जो कभी कुछ नहीं बोलेंगे। हम बड़े हो जाने से समझदार हो जाते हैं, हम बड़े हो जाने से समझदार हो जाते हैं। उस इंसान से कोई गलती हो जाए तो ज़ोर से डांटते हैं, उस इंसान से कोई गलती हो जाए तो ज़ोर से डांटते हैं। भूल जाते हैं हम कि इन्होंने हमारे लिए क्या किया है, भूल जाते हैं हम कि इन्होंने हमारे लिए क्या किया है। किसी से ठीक से बात न करें तो वो शर्माते हैं, किसी से ठीक से बात न करें तो वो शर्माते हैं। एक बात याद रखना, तकलीफ़ उन्हें भी होती है, एक बात याद रखना, तकलीफ़ उन्हें भी होती है। दिल उनका भी दुखता है, दिल उनका भी दुखता है, बस तुम्हें बुरा ना लगे इसलिए बंद कमरे में अकेले वो चुपचाप रो लेंगे। वो पिता हैं जो कभी कुछ नहीं बोलेंगे, वो पिता हैं जो कभी कुछ नहीं बोलेंगे।